तो आई हंगामेदार विदानसवा सत्र के शुरुवात हुई जिसमें पहले दिन कॉंग्रेस के विरोध प्रदर्शन करते हुए वहां पहुँचे इस दोरान एनबी नियूस से बातचीत करते हुए कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता और विदाह किरन चौधरी ने क्या कुछ आईए सुनते हैं पेपर लीक का मामला जो है पूरी तरह से गरमाया हुआ है विदानसवा सत्र के पहले दिन ही कॉंग्रेस विरोध प्रदर्शन करती हुई सदन तक जा रही है ये मसला इस समय हमारे साथ मौझूद है कॉंग्रेस की वरिष्ट नेता किरन चौधरी में से जानेंगे कि आखिर कॉंग्रेस की प्रदर्शन किस लिए कर रही है और सदन में क्या रवाय रहे रहेगा हैं कि अपके जो है कि इतने सारे जो यह मुद्दे हैं उनको उठाया तो जा नहीं सकता क्योंकि सदन की जो सतर है वह मुशकिल से दो दिन का रखते हैं अब आप द हरे के से जो हैं जो है यह सरकार हर तरीके से व्वाल हो चुक है और कल जो है मैंने डिमान्ड कर Awko कि सीबिया इंकोईरी जो है इसके उपर करीजाए आज जो है इन के स्वहद्गे बिसक्त हैं ँमिनिस्टर आज उन्होंने भी यह का एक जिसंग है ऑंगर होम मिनिस्टर खुद भी है डिमांड कर चुके हैं अगर सरकार की मंच्छा असलियत के अंदर पता लगाने की है कि ये कौन इसके करंधार हैं और कहां तक इसके तार जुड़े हों हैं तो सरकार को तुरंत जो है कर देना चाहिए और नहीं करी तो इसका मतलब तो तर्चे वाली बात है कांग्रिस कई दफ़े से पिछली देखने में आ रहा है कि जो लगातार अलग ढंग से विरोध परदर्शन करती हुई पैदल मार्च सदन तक करती है आज का विश्य क्या है एक विपक्षी पार्टी होने के नाते जिम्हेदार विपक्षी पार्टी ह होने के नाते हमारा दायत वो बनता है कि हम सारे ऐसे मुद्दे उठाएं और सरकार को घेरें जिस पे सरकार ने गलत कारवाई कर एक तो उसके तहरत आ जो है यह सारे मुद्धर उठा रहे हैं कि किस सायरा से पेपर लिगक का मामला है इस तरा से महंगाई इतनी जबरदस हो के जो है सटकों के पर पड़ा हुआ है सरकार के कोई फरीन नहीं पड़ रहा अपने नए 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 जुम्ले निकाले जा रहे हैं नय ने काम है जो है वो लोगों को भेकाने डिए काम कर रहे हैं तो आपने सुना किरुन चौदर्ण ने साफ तो और पर कहा विदान सभा परिसर तक जा रही है एन बी नियूस के लिए चंडिगड से कैमरामेन मंदीप सिंग के साथ राकेश कुप्र